नमस्कार दोस्तों, मैं Dr. Supriya Dutta और आप सभी का फिर से एक बार बहुत बहुत स्वागत करता हूं अपने इस YouTube channel Homeo Care Tips पे। दोस्तों, आज इस वीडियो में हम लोग पीनस में ब्लड फ्लो बढ़ाने वाली तीन सर्वश्रेष्ठ होम्योपैथिक मेडिसिन के बारे में जानने वाले हैं। दोस्तों, जब तक आपका लिंग में ब्लड सप्लाई प्रॉपरली ना आ रहा हो तब तक आपको अपना लिंग में प्रॉपरली इरेक्शन देखने को नहीं मिलेगी संभोग के दौरान। और लिंग में ब्लड फ्लो सिर्फ आना ही नहीं है, बल्कि वहां पे आकर सस्टेन भी करना है, वहां ब्लड को रुकना भी है। और ये तभी हो सकता है जब आपका जेनाइटेलिया में, जब आपका जननांग में ब्लड फ्लो का कोई कमी ना रहे। और इस वीडियो में मैं जिन मेडिसिन का नाम बताता हूँ और उसे लेने का जो तरीका मैं बताता हूँ, अगर आप उसी तरह से इन मेडिसिन को इस्तेमाल करेंगे तो फिर आपका लिंग के अंदर ब्लड सप्लाई तीन गुना बढ़ जाएगी, थ्री टाइम्स फास्ट हो जाएगी और आपका लिंग के अंदर ब्लड फ्लो की कोई कमी नहीं रहने वाली है। ये मेरा दावा है आपसे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले आप सभी से एक रिक्वेस्ट है कि अगर आप लोगों ने अभी तक हमारा इस YouTube channel Homeo Care Tips को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फिर आप लोग जल्द से जल्द इस चैनल को सब्सक्राइब करें और उसका बगल में जो बेल आइकन है उसको भी जरूर से दबाइए। तो दोस्तों, आप लोगों में से बहुत लोगों का हमें मैसेज देखने को मिलता है यूट्यूब पे, व्हाट्सएप पे, ईमेल पे कि सर हमारा लिंग में ब्लड सप्लाई की कमी है, प्रॉपरली इरेक्शन हमें नहीं हो पाता है, तो कोई एक ऐसी मेडिसिन का नाम आप बता दीजिए जिसे सेवन करने से हमारा लिंग में ब्लड सप्लाई की जो प्रॉब्लम है ये ठीक हो जाए। तो आप लोग नोट डाउन करते चलिए, जो पहला मेडिसिन का नाम है उसका नाम है साइडोनिया वल्गारिस मदर टिंचर। तो दोस्तों, साइडोनिया वल्गारिस के बारे में मेरे ख्याल से आप लोगों में से बहुत लोग जानते ही होंगे और मेरे ख्याल से आप लोग इसको इस्तेमाल भी कर रहे होंगे। तो आप लोगों को पता ही होगा कि साइडोनिया वल्गारिस का जो असर होता है, जो स्पेयर ऑफ एक्शन है, वो पुरुषों की पीनस पर ही होता है। पुरुषों की जो लिंग होती है उस पर ही ज़्यादा इसका स्पेयर ऑफ एक्शन देखने को मिलता है। पुरुषों की अगर लिंग की जो नसें है वहां अगर एक्सेसिव हस्तमैथुन करने के कारण वो अगर इंजर्ड हो जाए, वो अगर दब जाए या फिर वो कुचल जाए, और इसके अलावा अगर किसी पुरुष में टेस्टोस्टेरॉन हार्मोन जो कि मेल सेक्सुअल हार्मोन होती है वो अगर कम बन रहा है या फिर बचपन से ही उसको उस हार्मोन का शिकायत रहा हो तो उसको भी ये पूरी तरह ठीक करता है। इन तमाम प्रॉब्लम्स को ये मेडिसिन पूरी तरह ठीक करता है। और कैसे ठीक करता है, ये आपका लिंग के अंदर ब्लड फ्लो को तेजी के साथ एकदम थ्री टाइम्स फास्टर करके ही आपका प्रॉब्लम्स को ठीक करता है। अब साइडोनिया वल्गरिस को लेने का तरीका मैं आप लोगों को बता देता हूँ, ये आप लोग सुन लीजिए। साइडोनिया वल्गरिस को आप लोग उसका मदर टिंचर के फॉर्म में ही लेकर आना है, इसका थर्टी टू हंड्रेड वन एम में आपको लेकर नहीं आना है। इस बात को एकदम क्लियर कर लीजिए। बहुत लोग जो है इसको थर्टी टू हंड्रेड में इस्तेमाल कर रहे हैं, तो आपको ऐसा नहीं करना है। आपको साइडोनिया वल्गरिस का मदर टिंचर लेकर आना है, यानी जिस मेडिसिन का नाम है, यानी साइडोनिया वल्गरिस के नाम के बाद में वहाँ पे क्यों लिखा हुआ हो। फिर भी मैं आप लोगों के लिए मेडिसिन का पिक्चर लगा देता हूँ, आप लोग उसको देख लीजिए। तो साइडोनिया वल्गरिस मदर टिंचर का पंद्रह बूंद आपको सुबह लेना है और पंद्रह बूंद आपको शाम को लेना है और हाफ कप या फिर एक कप नॉर्मल पानी मिलाकर आपको लेना है। दोस्तों, अगला जो सबसे सर्वश्रेष्ठ होम्योपैथिक मेडिसिन है लिंग में ब्लड फ्लो को बढ़ाने के लिए, उसका नाम है जिनसिंग। और जिनसिंग को भी आपको मदर टिंचर के फॉर्म में ही लेकर आना है। दोस्तों, जिनसिंग को होम्योपैथी व्याग्रा भी कहा जाता है, क्योंकि ये काफी हद तक एलोपैथी की जो व्याग्रा मेडिसिन होती है ये उसके तरह काम करती है। ये आपके अंदर नाइट्रिक ऑक्साइड के लेवल को बढ़ाकर आपका आर्टरीज को रिलैक्स करती है ताकि ब्लड का फ्लो काफी हद तक फास्ट हो सके। और इसीलिए पुराने जमाने के जो होम्योपैथ्स थे वो लोग जिनसिंग को होम्योपैथिक व्याग्रा ही कहा करते थे। और जिनसिंग मदर टिंचर को आपको दोपहर और रात को लेना है। दोपहर के लंच के बाद आपको एक बार लेना है पंद्रह बूंद हाफ कप या फिर एक कप नॉर्मल वाटर में मिलाकर, और एक बार आपको डिनर के बाद लेना है पंद्रह बूंद हाफ कप या फिर एक कप नॉर्मल वाटर में मिलाकर। तो साइडोनिया वल्गरिस मदर टिंचर को सुबह शाम लेंगे और जिनसिंग मदर टिंचर को दोपहर और रात को लेंगे। और अब बात करते हैं वो थर्ड सर्वश्रेष्ठ होम्योपैथिक मेडिसिन के बारे में, जो कि काफी हद तक आपका लिंग के अंदर ब्लड फ्लो को बढ़ाने में सहायक रोल प्ले करता है, और जिस दवा का नाम है अर्जेंटम नाइट्रिकम। और इस दवा का सबसे अच्छा असर हमारा दिमाग पर होता है। अब यहाँ पर एक चीज समझने वाली है, वो ये है कि हम लोग सुबह से शाम तक जो भी काम करते हैं, छोटा से छोटा बड़ा से बड़ा, जो भी हम लोग काम करते हैं, उस काम को करने की जो ऑर्डर हम लोग को मिलता है वो हमारा दिमाग से मिलता है, हमारा ब्रेन से हमको मिलता है। अगर मान लीजिए आपको प्यास लगा है और अगर आपको एक गिलास पानी पीना है तो आपका अंदर जो हाइपोथैलेमस है वो ब्रेन को सिग्नल भेजता है कि आपको एक गिलास पानी पीना है, तभी जाकर आपका जो हाथ है वो आपका पानी का बॉटल की तरफ जाता है। तो हम लोग जो कुछ भी एक्टिविटी करते हैं या फिर हमारा शरीर का अंदर जो कुछ भी इंटरनल एक्टिविटी होता है वो ब्रेन ही है जो कि ऊपर से बैठकर वो सिग्नल दे रहा होता है, वो ऑर्डर दे रहा होता है ये काम करने के लिए। तो सिमिलरली लिंग के अंदर ब्लड फ्लो को बढ़ाने की सिग्नल अगर सही से हमारा दिमाग से अगर पुरुषों का जननांग तक नहीं पहुंचेगा तो तब तक आपका लिंग के अंदर ब्लड सप्लाई बढ़ेगी नहीं और एज ए रिजल्ट आपको प्रॉपरली इरेक्शन भी नहीं आएगा। तो ये अर्जेंटम नाइट्रिकम ऐसी दवा है जो कि आपको मानसिक लेवल से आपका नपुंसकता को ठीक करेगी, आपके लिंग के अंदर ब्लड फ्लो को बढ़ाएगी। और अर्जेंटम नाइट्रिकम को आपको सिक्स पोटेंसी में लेना है, छह पोटेंसी में आपको लेना है, हर दिन लेना है, सुबह एक बार नाश्ते से दस मिनट पहले, और एक ही बूंद लेना है आपको, ओनली वन ड्रॉप, एक चम्मच या फिर दो चम्मच नॉर्मल वाटर में मिलाकर, या फिर आप अपना जीभ में एक बूंद भी डायरेक्टली डाल सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। और इन सभी दवाओं को जैसे करके हमने आपको लेने के लिए बताया है, ऐसा करके आपको कम से कम तीन महीना कंटिन्यू आपको हर दिन इस्तेमाल करना पड़ेगा। और जैसे जैसे इन मेडिसिन को लेते हुए दो से तीन हफ्ता हो जाते हैं, आप अपना अंदर काफी हद तक चेंजेस देख पाएंगे, बदलाव आप देख पाएंगे। सबसे पहला जो इंप्रूवमेंट आपको देखने को मिलेगी वो है मॉर्निंग इरेक्शन का ऊपर। आप देख पाएंगे सुबह का टाइम आपका लिंग का अंदर एक इरेक्शन ऑटोमेटिकली आ चुका है और वो काफी हद तक सस्टेन भी हो रहा है। इसके अलावा एक ऑपोजिट सेक्स के प्रति आपका अंदर अट्रैक्शन भी आना स्टार्ट हो जाएगा और आपका लिंग जो छोटा हो चुका है, जो सिकुड़ चुका है, उसमें भी काफी हद तक आपको इंप्रूवमेंट देखने को मिल जाएंगे। तो ये तीन सर्वश्रेष्ठ होम्योपैथिक मेडिसिन है लिंग में ब्लड फ्लो को बढ़ाने के लिए और भी बहुत सारी ढेरों मेडिसिन है जो कि लिंग में ब्लड फ्लो को बढ़ाती है, लेकिन ये तीन सर्वश्रेष्ठ होम्योपैथिक मेडिसिन का नाम हमने आपको बताया और उसको लेने का तरीका भी हमने आपको बताया। तो दोस्तों, ये वीडियो आप लोगों को कैसी लगी आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइए, और इसके रिगार्डिंग अगर आपको मुझसे और कुछ जानकारी चाहिए तो फिर आप लोग मुझे कमेंट करके पूछ भी सकते हैं, मैं उसका रिप्लाई आपको वहीं पर दे दूंगा। और इसके अलावा आपको हमारा चैनल के अंदर एक केस नाम का प्लेलिस्ट आपको देखने को मिलेंगे, वहाँ ढेरों वीडियोस अवेलेबल है, वहाँ आपको पेशेंट रिव्यूज आपको देखने को मिलेंगे, पेशेंट फीडबैक आपको देखने को मिलेंगे। जो लोग हमसे TREATMENT लिए हैं वो लोग TREATMENT लेने के बाद कितना अपने आप को सेटिस्फाइड फील कर रहे हैं, कितना अपने आप को अच्छा फील कर रहे हैं, ये आप लोगों को वहां पे देखने को मिलेंगे। और आप लोगों को होम्योपैथी की जो रियल पावर है ये आपको वहीं पे देखने को मिलेंगे, क्योंकि पूरी यूट्यूब में एकमात्र हमारा ही एक ऐसा चैनल है जो कि पेशेंट फीडबैक डाला करता है, पेशेंट रिव्यूज डाला करता है कि पेशेंट का प्रॉब्लम पहले दिखने में कैसा था और हमारा TREATMENT के बाद आप कैसा दिख रहा है, पेशेंट होम्योपैथिक TREATMENT कराने के बाद कितना सेटिस्फाइड है, क्या बोल रहे हैं, ये भी आपको हमारा ही चैनल के ऊपर देखने को मिलेंगे। और कोई चैनल नहीं है यूट्यूब पे जो कि आपको इस तरह का रिव्यूज और फीडबैक डाला करता है। तो उन वीडियोस को भी आप लोग जरूर देखिए ताकि आप लोगों को होम्योपैथी को लेकर एक ट्रस्ट बिल्ड हो। तो दोस्तों, मैं इस वीडियो को यहीं पे एंड करता हूँ। So thank you very much and have a good day.